हुआ है चलो बच्छों तो आज हम लोग स्टेडिस्टिक में सेकेंड पार्ट का पहला चप्टर कंटीनियो करना जिसका नाम है प्रॉब्यबिटी देखो इस चेप्टर में हम लोग एक्सराइज 1.2 देख रहे थे अभी कि जिस एक्सराइज 1.2 में रियल प्रॉब्यबिटी कैसे फाइंड करते हैं वो हम लोग समझ रहे थे ना उसके कुछ सम्स भी हमने किये थे जिन में एक्सराइज 1.2 के क्वेशन 125 हमने किया था आज उसी में ही क्वेशन नंबर 6 से हमें शुरू करना है एक्सराइज 1.2 आपकी टेस्बुक साथ में रख था वो टॉपिक का थोड़ा सा रिवीजन करना है क्योंकि अब आगे के क्वेशन उस टॉपिक के अखोर्डिंग होंगे और वो टॉपिक कान सा तो वो टॉपिक है पर्मिटेशन और कॉंबिनेशन का आप लोगों को याद हो तो 11 में आपका एक चैप्टर आता था पर्मि यह 11 में था लेकिन लाश्ट अल्मोस्ट 11 स्टेंडर्ड के जो स्टूडेंट उनका टाइमिंग यह वो कोवेट में को रोना में चला गया था तो इसकी वैज़े से पता नहीं किसी को याद है या नहीं तो थोड़ा से जल्दी से रिवीजन कर लें के पर्मिटेशन मतलब क कहते हैं कि जब जो है वो कोई भी परसन या कोई भी थिंग की अरेंजमेंट करनी हो अरेंजमेंट और वो अरेंजमेंट की पॉसिबिलिटीज अगर फाइन करनी हो तो उसके लिए पर्मिटेशन काम आता है अरेंजमेंट की पॉसिबिलिटीज फाइन करने के लिए और कॉ और सी तीन लोग को जो है वह सपोस्सक्राइब बेंच पर इताना है तो उसमें अरेंज्मेंट की कितनी प्ॉसिबिलिटी जा सकती है कितनी तरह से वह लोग जो यह वह बेंच पर बैठ सकते हैं तो हो सकता है ऐ बी और सी ऐसे बैठें यहां फिर C A और B यां C B और A ऐसे हुआ ना यह सब possibility आ सकती है ना तीन लोगों को bench पर बिठाना है तो ऐसे arrangement हो सकती है कि नहीं यह तो तीन लोग थे तो मैंने directly ऐसे बताया अब वैसे ही अगर कोई जगे पर 10 लोगों को बिठाना है और उनकी arrangement करनी है तो फिर possibilities कितनी बढ़ जाती है और ऐसी जब possibilities find करनी हो ना arrangement की possibilities तो permutation काम आता है permutation की एक basic formula आती है N-P-R N-P-R N मतलब कि total कितने लोग हैं और R मतलब उनमें से arrangement कितने का करना है सब का करना है कि किसी एक दो का हो सकता है अगर तीन मैं से अगर दोगा arrangement करना हो ना मतलब 3 कला है और उनमें Eric अगर 10 में से 10 का अरेंजमेंट करना है तो nb10 rb10 और और इनके लिए फार्मुला आती है npr जैसे हम लोग कहते है n factorial upon n-r factorial n factorial upon n-r factorial यह npr की फार्मुला अब factorial मतलब क्या वो भी ध्यान है फैक्टोरियल में से कहलाता है कि कोई भी नंबर को कोई भी नंबर का अगर फैक्टोरियल दिया हुआ है तो उस नंबर का descending order में one तक multiply उसे फैक्टोरियल कहते है मतलब अगर कहीं आपको दिया वह five factorial तो five factorial का मतलब होता है कि five का one तक multiply five four three two one one तक का multiply जैसे कि 120 कि समझारे बात five factorial मतलब five four three two one सब का multiply वह यह बरवर अगर कभी दिया हुआ वह वह 10 factorial तो 10 factorial का मतलब ten nine eight seven six five four three two one one तक का पूरा multiply वह 10 factorial कि समझारे ने बात यह फैक्टोरियल कहलाता है कि कोई भी फैक्टोरियल दिया हुआ हो मतलब one तक उसा complete multiply करना है अब जैसे NPR में value ऐसे डोंड़ने सब्सक्राइब पांच में से दो का arrangement करना है five p two ऐसे अगर आता हो पांच में से दो का arrangement करना है तो यहां एन पर लिखा जाता है five r पे two five factorial upon यहां पर five minus two factorial n minus r मतलब five minus two factorial तो five factorial वो five factorial उपर और नीचे five minus two तो three factorial ऐसा ना तो जहां पर five factorial मतलब five का पूरा answer लिखते हैं five four three two one और नीचे three factorial में three two one जहां पर यह three two one one cut हो जाएगा five fours are twenty कि यह arrangement का अंसर बरवन आगे के प्रॉबैबिटी के पूरी exercise इन पर डिपेंड होगी है यह चीज ध्यान रखना अब है तो यह जैसे आयाना अंसर इसका इसको शौट में भी का सकते हैं अब जैसे सम करोगे तो सम में इतनी नहीं कोई कोई जगे पर आएगी ऐसी लॉंग फार्मुला लेकिन हर जगे पर नहीं डारेक्ली करना हो तो इनकी शौट फर्मूला भी ध्यान होनी चाहिए कि जैसे अगर पर में शौट में करना है यहां पर शौट में बता रहा हूं जैसे यही अगर five p two हमें शौट में क फूर दो डिजिट मतलब five or four descending multiply five fours are twenty वही answer मिला अगर कभी आपको पूछे 10 p3 10 p3 इसका मतलब 10 को three digits descending multiply 10 से शुरू करते हुए three digits 10 9 8 10 को three digits descending multiply तो वह answer 720 यह direct answer आ जाता है कि समझा रहा है पर्मुडेशन का इस तरह से डारेक वेल्यू भी लिख सकते हैं आप यह डारेक याद रखना और मोसम में वैसे आएगा यह भी आएगा कोई कोई क्वेशन में इस फॉर्मूला को लिख लेना एक जगह पर वेल्यू यह डारेक की याद रखना आप लोग वैसे ही कॉम्बिनेशन में आता है कॉम्बिनेशन मतलब जब सिलेक्शन करना हो समझा पांच में से दो लोगों को सिलेक्शन करना है वै क्लास में जब वह पांच स्टूडेंट है उन में से दो को सिलेक्शन के लिए तो कौन से दो हो सकते हैं पांच में से कोई भी हो सकता पहला और आखरी भी पहला और तीसरा भी हो सकता है दूसरा और चौथा भी सिलेक कर सकते हैं possibilities कितनी सारी है तो जब वह selection की possibilities हो तब यह formula use होती है उसके लिए formula लिखते हैं हम लोग ncr यहां npr permutation ncr combination तो ncr उसमें formula आती है n factorial upon r factorial n-r factorial n factorial upon r factorial multiply n-r factorial यह ncr की formula suppose 5 में से 2 अगर सिलेक करने हैं तो 5c2 यह p नहीं यह c 5c2 तो उसमें आता है कि 5 factorial नीचे r आर मतलब 2 factorial और 5-2 factorial तो उपर वही रहेगा 5 factorial नीचे 2 factorial और यह 5-2 3 factorial multiply 3 factorial अगर calculation करने जाओ तो उपर 5 factorial मतलब 5-4-3-2-1 नीचे 2 factorial मतलब 2 multiply 1 और multiply 3 factorial तो 3 multiply 2 multiply 1 इसे हो गया ना जिनमें अगर cut करें तो देखो 3-2-1 cut यह 2-2 cut 5-2 10 यह answer अगर जब selection हो तो यह formula यूज करेंगे यह इनको भी short में हम लोग कर सकते हैं इनकी भी short formula हम लोग use कर सकते हैं कि जैसे कि देखो अगर इसी में ही आपको पूछे 5c2 यह short में बता रहा हूं 5c2 तो इसका मतलब जैसे 5p2 में क्या किया 5 को two digit descending multiply ना इसमें भी पहले वही 5c2 में 5 को two digit descending multiply 5 और 4 तो नीचे नीचे टू को भी two digit descending multiply 2 को भी two digit multiply मतलब two multiply one बरवर combination में यह चीज होगी कि two को भी two digit multiply फिर cut करेंगे five fours are twenty twenty divided by two ten वाया ना अगर कभी हो 10c3 10c3 तो इसका मतलब होता है 10 को three digit descending multiply 1098 तो अपन में अपन में three को भी three digit multiply three two one फिर जो answer मिले जैसे इसका answer 120 और यह combination की short formula भी ना तो सबसे पहले permutation combination की यह formula और यह short method भी mind में रख लो तो अब जो exercise के question number six है वो question number six हम लोग देखें और बर मैंसे रफ करता हूँ अब वो question हम लोग शुरू करते हैं देखो अब जैसे question number six है इसमें इसमें दिया हुआ ना कि find the probability of getting r in the first place and m in the last place well all the letters of the word random are arranged in all possible ways देखो अब से ना हर question में आपको दिया हुआ ही होगा कि हमें arrange करना है कि select करना है अगर arrange या arrangement के बारे में दिया हुआ हो तो वो permutation वाली formula यूज करनी है और अगर selection दिया हुआ हो तो वो combination वाली formula यूज करेंगे ठीक है ना वो question में हो गई अब इसमें क्या दिया हुआ है कि word random है यह word है जो word में total अगर हम लोग कहें तो six letters है जिन six letters में दिया हुआ है कि आर in the first place पहले letter पे compulsory R होना चाहिए M at the last place लाश्ट लेटर पे compulsory M होना चाहिए और बाकी के letters कहीं पर भी arrange कर सकते हैं हम लोग ठीक है तो उन arrangement की probability हमें डूणनी है पहले पे R कंपल सरी M पे R यह लाश्ट में M कंपल सरी और यह चार word यह चार letter बीच में कहीं पर भी arrange करने है उसकी हमें probability find करनी है समझा रहे हैं न बाद तो ऐसकी अगर probability find करने है ऐसी कोई भी condition हो तो सबसे पहला काम सबसे पहला काम हम लोग करते हैं total arrangement डूणना देखो probability है probability की basic formula तो वही रहती है M upon N ठीक है न M upon N कि जिसके अंदर basically सबसे पहले total outcomes हमारे पास होने चाहिए और यहां पर अगर कहो तो total arrangement total arrangement कैसे डूणते हैं कि suppose अगर यह 6 letters है random में 6 letters हैं तो 6 के 6 को arrange कर सकते हैं न हम लोग वो total arrangement क्या लाए कि सबसे पहली चीज़ लिखी जाएगी कि total arrangement कि आफ वर्ड रेंडम सबसे पहले अगर इसकी total arrangement करें तो वह n equal हो जाएगा कि total 6 letters हैं उन 6 के 6 की arrangement मतलब 6p6 6p6 और 6p6 का अगर answer लिखना हो तो उसका जो है वह direct answer हम लोग कितना आजाएगा वह answer आजाएगा 720 अना 6 5 4 3 2 1 total 720 यह वर्ड आ जाएंगे नहीं और इनके बाद इनके बाद फिर जो है वह हमें क्या कहते हैं possible outcomes दूणने हैं देखो probability में दो चीज़ें चाहिए होती है m upon n m upon n n मतलब तो टोटल अरेंजमेंट या टोटल आउटकम्स वह मिल गए और m मतलब पॉसिवल आउटकम्स या पॉसिवल अरेंजमेंट और जब भी पॉसिवल अरेंजमेंट ढूंडनी हो तो उसके लिए जो जो आपको condition दी गई हो न उन condition की और मतलब से मतलब यहां पर जो है कि लिए अरेंजमेंट ऑफ arrangement of r in first place r first place पर लिखें तो उनकी arrangement तो उनकी arrangement में ऐसे करते हैं कि r letter कितना है एक, एक ही letter है और उसके लिए place कितनी है एक, place भी एक ही है तो उसकी arrangement आजाती है 1p1, एक letter की एक place तो 1p1 उसके लिए answer 1 1p1 का answer तो 1 ही रहेगा ना, r की first place पर दूसरी condition है आपकी कि m last place पर होना चाहिए तो उसकी arrangement लिखते है कि arrangement of m in last place last place पर m होना चाहिए तो उसके लिए भी देखो letter a की है m और place भी एक ही है तो मतलब उसके लिए आएगा 1p1 तो 1p1 उसका answer भी one जो condition दी गई है उसके इसाब से arrangement ना और उसके बाद जो बाकी के हैं उसकी arrangement लेख सकते हैं बाकी कितने letter हुए बाकी के चार ना वो बले question में ना दिया वह arrangement दो उसकी भी हो सकती है ना बाकी के चार की arrangement तो यहां लिखा जाएगा कि arrangement of remaining remaining letters remaining letters remaining letters तो remaining कितने letters हुआ है four उनके लिए place भी कितनी है four four letter को four place मतलब उसकी arrangement आ जाएगी फोर पी फोर पर अगर समझो four letter होते और यहां प्लेस दो ही होती तो हम लिखते four p two simple सी बात पर यहां पर आएगा four p four मतलब four p four का answer हम लोग लिखते हैं four three two one कितना 24 4 sniff this सकताव अधर हो एक होगया और फाइनली फृइनली फिर लिखा जाता है कि टॉटल possible arrangement के हिसाब से पहले अलग-अलग हमने ढूंड़ा अब total possible arrangement और total possible arrangement में जो तीन अलग-अलग condition ढूंदी नहीं तीनों का multiply, वहले total लेकिन प्लस नहीं करते हैं तो तो multiply मतलब हो जाएगा 1 multiply 1 multiply 24 1 1 और 24 तो कितना आ जाएगा उसमें 24 आ जाएगा बरबर और यह 24 वो M कहलाया है यहां पर लिखे ना कि so M equal to 24 total possible arrangement यह total arrangement हुआ और यह possible arrangement M24 और M और N मिल जाना तो हमें फिर main probability डून नहीं है मतलब आप लिखेंगे कि probability probability for this event इसमें हमने A, B, C को suppose नहीं किया है तो बले डिखेंगे ना कि probability for this event M upon N मतलब M पे 24 upon N पे 720 24 upon 720 24 3 जा मतलब आंसर आएगा 1 upon 30 इस condition के हिसाब से जो probability डून नहीं थी वो probability का answer कितना मिला 1 upon 30 समझा रहा है कैसे यह arrangement में ऐसा ही probability डून देंगे पहले total arrangement उसके बाद जो condition दीगे है वो condition wise arrangement डून के possible arrangement सबका multiple है फिर final probability परवर यह question अची तरह से देखो sixth वाला समझो तो वैसे ही seventh वाला question देखें आम लोग देखो अब जैसे seventh वाला question है उसमें दिया हुआ है कि find the probability of getting vowels in the first third and sixth place when all the letters of the word orange are arranged in all possible ways बरवर अब यहां पर भी देखो वर्ड दिया हुआ है औरेंज इन औरेंज को अगर हम लोग arrangement करें तो इसमें भी देखो six letters है और उन six letters के लिए अश्में condition ऐसी दी गई है कि जो वावल्स हैं वह first third और sixth place पर होने चाहिए ऐसे दिया हो ना वावल्स आर इन first third and sixth place तो वावल्स इन में से कौन-कौन से हैं वावल्स यह है ना ओ ए वावल्स दियान है ना ए आई ओ यू वावल्स यह तीन वावल्स हैं और उनके लिए प्लेस होनी चाहिए फर्ष्ट थर्ड और सिक्स्थ प्लेस तरवर्वर्स देखो है तो चलो उसी प्लेस पर लेकिन और रेंज्मेंट कोई भी ना मतलब ओ जरूरी नहीं यहीं वहां वावल्स नहीं तीन में अरेंज करने बाकी को उन जगह पर अरेंज करने उसकी probability हमें find करनी है बरबर तो ऐसी probability में भी सबसे पहले तो क्या किया जाएगा total arrangement ना पहले तो total arrangement find कर लें तो यहां पर भी total arrangement forward orange अगर orange का total arrangement कहें तो total arrangement उसमें कितना letters है six six letters है और six के six की अगर arrangement करें तो n equal to हो जाएगा six p six six p six मतलब six four six digit multiply कितना seven twenty twenty मैं डारिक लिख रहा हूँ हुआ वा तो वही ना six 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 digit six five four three two one to seven twenty और उसके साथ अब उसके साथ condition wise जो है वह हम लोग arrangement करेंगे तो possible arrangement हमें मिले m मिले n मिल गया अब m मिले तो condition wise में पहली condition इस question में क्या है कि वावेल्स इन तीन जगह पर होने चाहिए बर्वन वावेल्स इन तीन जगह पर होने चाहिए और इसमें वावेल्स भी कितने हैं तीन हैं तीन वावेल्स तीन प्लेस तो उसके लिए यह ऐसा लिखा जाता है कि arrangement of arrangement of three vowels in first third and sixth place तो उनकी arrangement करें तो त्री वावेल्स है और प्लेस भी 3 है तो arrangement कैसा होगा 3P3 3 वावेल्स और प्लेस भी 3 तो 3P3 और 3P3 का answer क्या आता है 6 6 आता है ना 3P3 मतलब 321 321 का multiply 6 यह arrangement हो गया उसके बाद इन्हों ने पूछा हुआ है कि बागी के letters का बागी की जगे पर arrangement करें तो बागी के कितने letters है 3 और बागी की place में कितनी 3 बागी के 3 letters 3 place तो उनकी अरेंजमेंट हम लोग करते हैं कि अरेंजमेंट आफ है अरेंजमेंट आफ है रिमेनिंग लेटर्स है फॉर रिमेनिंग प्लेज प्लेज है कि बागी की जगे पर arrangement करें तो 3 letters है 3 place 3 P3 और यहां पर भी 3 P3 हो जाएगा 6 अगर 3 P3 6 यह दोनों मिल गए है तो अब अब टोटल पॉसिबल अरेंजमेंट हम लोग ढूंद लेना बरबन मतलब अब यहां पर लिख दें टोटल कि पॉसिबल तो अरेंजमेंट यह एक-एक अरेंजमेंट हो गई अब टोटल पॉसिबल अरेंजमेंट दूंडें और टोटल पॉसिबल अरेंजमेंट में जो जो ऐह अलग-अलग धूंडी मिल गया न और M और N मिल गया मतल्ब सम ख़तम अब खारिए ऑफ इसकी प्रभावीपलीटी बता दे किप प्रभावीपलीटी स्य पार थे वेंट का अई करने एक्वेल्टो M आपवरन एस इवेंट डी यापकी चेया है मतलब कोनों जो अगर हम कट करें तो 36 से कट होगा ना 36 तूजा मतलब वन अपॉन ट्वेंटी वन अपॉन ट्वेंटी यह इसकी प्रॉब्यबिलिटी समझारी है मैथड क्लियर हो रहा है न माइंड तो अब जैसे सेवंथ वाला देखा ये भी क्वेश्चन अचीज था इससे लिख लो तो फिर उसके बाद एट वाला क्वेश्चन देखें हम लोग अब जैसे एट वाला क्वेश्चन दिया हुआ है उसमें लिखा हुआ है कि 5 members of a family husband wife and three children are randomly arranged in a row for a family photograph and find the probability that the husband and wife are seated next to each other यहां क्या condition है कि 5 family members है इन 5 family members में husband wife or three children है इन पांचों को हमें arrange करना है इस तरह से arrange करना है कि husband और wife साथ में ही आने चाहिए photograph लेना है ऐसे photograph लेना है कि suppose अगर husband and wife है वो husband and wife का एक group एक group न वो साथ में ही वो साथ में होने चाहिए बले फिर वो तीन children है तो उन तीन children के पहले वो हो बले इन दोनों के बीच में हो लेकिन साथ में हो बले इन दोनों सबसे पहले तो क्या करते हैं हम लोग तो सबसे पहले टोटल अरेंजमेंट हम लोग फाइंड करते हैं यहां बले ही जो है वह फैमिली मेंबर्स हैं टोटल अरेंजमेंट कहें है तो टोटल अरेंजमेंट है और फाइफ फैमिली मेंबर्स तो 5 family members के अगर हम लोग arrangement का है न तो उन arrangement n equal to 5 p 5 हो जाएगा न बरबन न 5 लोगों का arrangement 5 p 5 और 5 p 5 का answer क्या तो उसका answer 120 5 4 3 2 1 तो 120 आ जाएगा न उसका answer बरबन न यह total arrangement अब उनके साथ जो condition दी गई है उसकी arrangement अब यह माइंड में रखना कि इनकी condition जब भी ऐसा कोई एक group साथ में रखना हो यह तो family member में husband and wife है यह इनकी जगे पर कोई भी होना जब भी arrangement हो तो उसका कैसा arrangement करना है दो-दो अगर साथ में लेने हो तो कैसे arrangement करना यह माइंड में रखना सबसे पहला arrangement होगा इन दोनों काई अगर husband और wife है तो उनका fix थोड़ी है कि पहले husband या पहले wife है आएंगे वह भी तो आगे पीछे हो सकते है ना पहले wife फिर husband उनकी arrangement भी तो हो सकती है ना तो सबसे पहले arrangement होगी कि arrangement of husband और wife together है सबसे पहले उनकी arrangement तो उनकी arrangement यहां पर होगी 2p2 दो लोगों की arrangement ना दो लोगों की दो प्लेस पर arrangement तो उन दोनों की arrangement क्या लाएगी तो उन दोनों की arrangement कितनी होगी तू ही होगी 2p2 मतलब 2 multiply 1 तू ही रहेगा न और दूसरी arrangement तो दूसरी arrangement कहेंगे arrangement of husband and wife husband and wife together together with three children husband and wife together with three children अब ये दोनों तो साथ में हैं वो उन तीनों के साथ arrangement करनी है ना तो जब ऐसे साथ में हो ना ध्यान देना तो उन दोनों का एक unit अब गिनेंगे अब दो नहीं अब एक unit और इस condition में टोटल unit गिने जाएंगे three children और इनका एक unit क्योंकि husband and wife जहां पर बैठेंगे तो वह बले यहां पर हो या इनके बीच में या इनके बीच में या बले आकरी में कहीं पर भी वह तो साथ में होंगे ना तो उनका एक unit रहेगा और वह थ्री चिल्ड्रन के unit मतलब यहां पर टोटल यूनिट आएगा हमारा four p four four unit बनेंगे three children और इनका unit इनका तो अंदर यंदर हम लोग arrangement कर सकते हैं ने टूपी टू बरबर ना उनका arrangement तो हो गया लेकिन अब इनका combine इन तीनों के साथ arrangement तो टोटल फोर का arrangement कहा जाएगा वरबर यह note करना और four p four का arrangement करें तो वह arrangement हो जाएगा कितना 244 321 वह 24 ठीक है और अब अब इनका total arrangement जम total possible arrangement कहते हैं तो टोटल पॉसिबल arrangement हो जाएगा कि वह arrangement में दोनों का multiply 2 multiply 24 2 multiply 24 48 48 ना मतलब के m equal to हो गया यहां पर 48 और m n मिल जाए तो वही फिर उसकी probability कि प्रॉबेबिलिटी फोर देस एवेंट तो उसमें m upon n 48 upon 120 48 upon 120 दोनों कट होंगे ना जैसे दोनों कट होंगे 24 से 24 से कट कर सकते हैं 24 तूस हा और 24 फाइज तो आंसर तू अपॉन फाइग बरबर यह फाइनल आंसर आएका ना इसमें जो यह लॉजिक यूज हुआ है यह कंबाइन यूनिट का यह लॉजिक माइंड में रखना कि समझा रहे बात तो अब जैसे एट वाला क्वेशन देखा वैसे एक आखरें नाइंत वाला क्वेशन भी हम लोग देख लें अब जैसे नाइंत वाला क्वेशन है हमारा दिया हुआ है कि सेवन स्पीकर्स एबी सीडी एफजी और इन्वाइड इन प्रोग्राम टो डिलि पर स्पीच इमीडियेटली आफटर स्पीकर एक वरवर देखो यहां पर ऐसा है कि सेवन स्पीकर्स है अबी सीडी एफजी यह सातों स्पीकर्स देने के लिए आने वाले हैं लेकिन कब कहां वो नहीं पता रैंडमली कोई कहीं पर भी यहां हो सकता है यहां हो सकता है यहां बाकी कहीं पर भी अरेंज हो सकते हैं बरवन बी की प्लेस उसमें फिक्स है यह चीज ध्यान रखना कि कहीं अगर यहां आया तो उसके बाद भी अगर यहां आया तो उसके बाद भी ए आखरी में नहीं आ सकता क्योंकि ए आखरी में कैसे होगा एक बी बचा हुआ होगा ना त तो उसके बाद यह बरूबर ना ऐसे हो सकता है ना कि A के बाद तुरंट B आएगा यह possibility यह condition इसमें दी गई है तो इनमें अगर probability ढूंटा ना सबसे पहले तो टोटल अरेंज्बेंट ही find करने कि टोटल अरेंज्बेंट कि आफ सेवन स्पीकर्स सेवन स्पीकर्स हैं तो उनके टोटल अरेंज्बेंट कितनी होगी सेवन पी सेवन ना मतलब सेवन पी सेवन कितना हो जाता है फाइज जीरो फोर जीरो यह N हुआ न लेक देंगे N फाइज जीरो फोर जीरो बरवर N मिल गया अब उसके जो पॉसिवल अरेंज्बेंट ढूणते हैं तो उसके लिए कंडीशन में A की कंडीशन है सिफ B की बी आ के बाद आएगा तुरंत वह एक कंडीशन है और किसी का फिलाल कंडीशन नहीं है बी आ के बाद आएगा तो सिफ उस एक की ही आरेंज्बेंट अacs कहेंगे कि arrangement of arrangement of B who is next after A ऐसा लिख सकता ना कि B की arrangement जो A के बाद आने वाला है अब B A की person की arrangement आना और उसके लिए place भी कोई A की होगी ना जो A के बाद वाली place होगी बले कोई भी लेकिन A के बाद वाली place एक ही होगी नो उसके लिए तो मतलब one person और one place one P one अब लोग ऐसे मत सोच ना कहें उसके लिए तो साथ place हैं तो हम लोग कभी ऐसे लिखे एक person है B और उसके लिए साथ place यह कभी भी possible नहीं होता है पर्मिटेशन और कॉंबिनेशन की जो फर्मुला आती है एन पी आर उसमें आर की वेल्यू हम्मेशा एन जितनी या उससे चोटी होती है एन से ज्यादा कभी नहीं होती तो एन अगर वन हो और उसके सामने आर सेवन लिखें वो पॉसिबल ही नहीं गलत है वो बर बर यहां लोगों की arrangement मतलब उसमें लिखेंगे के arrangement of remaining six speakers बाकी की जो arrangement है उनमें अगर देखें तो आप 6 लोग है और उनके लिए 6 place होगी एक प्लेस तो 2 के यह रिजर्व हो गई ना समझो तो बाकी के छे लोग और छे प्लेस मतलब उसके लिए लिखा जाएगा शिक्स पी-स बरबर ना शिक्स पी-स लिखा जाएगा और उनमें उनमें अगर करें तो कितना आ जाएगा करेंगे कि टोटल पॉसिबल अरेंजबेंट तो टोटल पॉसिबल अरेंजबेंट कितनी हो जाएगी वन मल्टिप्लाइब 720 इन दोनों का multiply 1 multiply 720 मतलब कितना हो जाएगा 720 यह M equal to हो गया 720 और M मिल गया तो वह ही फिर उसकी probability कि probability for this event probability for this event equal to M upon N मतलब M पे 720 और N पे 5040 यह आजाएगा और इनकी calculation करें तो यह हो जाएगा 72 7s 72 7s 504 मतलब आजाएगा 1 upon 7 क्या है कि इसकी probability 1 upon 7 यह इसकी probability हो गए कि समझारिये बाद यह arrangement ध्यान आ रहा है न यह logic सब माइंड में रखना तो आज जैसे यह इतने समस्ट हमने देखे न यह arrangement के समस्ट अब जो next method आएगे आगे selection के भी नई method भी होगी वह आप हम लोग next videos में देखेंगे okay thank you